चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। Last but not the least, most difficult paper I think. इतनी देर से आप पेपर दे रहे हो, फाइनली एक पेपर दे दो जिसमें आपको पता चल जाए कि हाँ यार इस लेवल का क्वेश्चन आता है। ठीक है, एक बारी शेयर करो सारे के सारे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने पेपर को, तसल्ली से करेंगे, है ना। देखिए ध्यान रखिएगा सारे के सारे, आप मेरा टेलीग्राम चैनल सर्च कर सकते हैं Aman Sir wifistudy. ध्यान रखिएगा सुबह मैं आपको एक क्लास प्रोवाइड कराऊंगा जो कि पूरा मैराथन होगा, पूरा मैराथन होगा। उस मैराथन का हिस्सा सभी बनिएगा जितने बच्चे देख रहे हैं, ठीक है, सारे के सारे, क्योंकि मैराथन जरूरी होगा कल। करंट अफेयर, पूरा करंट अफेयर जो है आप कवर करना चाहते हो कल सुबह पढ़ लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल में लिंक आएगा साढ़े छः बजे। अभी आप ये पेपर दीजिए, फ्री क्लासेस आपकी अनअकैडमी पे हो ही रही हैं, आपको पता है। आप मेरा प्रोफाइल फॉलो करिए अमनदीप शर्मा, और प्रोफाइल फॉलो करके आपको फ्री क्लासेस मिल जाएंगी। कोर्सेज आपके अनअकैडमी पे अवेलेबल हैं, ठीक है। धमाकेदार दो पेपर करेंगे अभी। आप कंप्लीट बैचेस में जुड़ना चाहते हैं तो आपको ssc गोल में सब्सक्रिप्शन का ऑफर होता है, गेट्स में क्लिक करना है, रेफर कोड लाइव अमन यूज करना, अमन सेलेक्ट करना, ठीक है। ये तरीका रहेगा जिसमें पूरी टीम के साथ आप पढ़ सकते हैं। अभी हम जो कर रहे हैं ना ssc 10 मॉक टेस्ट का, सो सबसे खतरनाक दो पेपर है ना वो करने वाले हैं, ठीक है। अपनी पूरी एनर्जी लगा दो, 25 में से 20 प्लस आने चाहिए नंबर। दो पेपर कराऊंगा, सेट 5 और सेट 6, ठीक है। दो पेपर कराऊंगा, इन दो पेपर में जितना स्कोर कर सकते हो कर लीजिएगा, ठीक है। स्टार्ट करें, एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा। स्टार्ट करें, एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, फिर स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इंडियन आर्म फोर्सेस के हेडक्वार्टर कहां पे है? क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, जल्दी से बताइएगा। इंडियन आर्म फोर्सेस के हेडक्वार्टर कहां पे हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइएगा। Where is the headquarter of Indian arm forces?
है ना। अब मैं आपको थोड़ा सा ना समय दूंगा इस पेपर में, मैं आपको समय दूंगा कि आप तसल्ली से दीजिए, फाइनल क्लास है और बढ़िया तरीके से पेपर करने हैं, सारे शेयर कर दो एक बारी। आंसर है न्यू दिल्ली। ऑब्वियसली न्यू दिल्ली में जो है इंडियन आर्म फोर्सेस के हेडक्वार्टर हैं। पहले क्वेश्चन का आंसर ऑलमोस्ट सभी का सही है। चलिए देखिए, अब जीएसटी काउंसिल आप सभी जानते हैं, जीएसटी काउंसिल सारा जीएसटी संबंधित जो मुद्दा है वो सब कुछ यही देख रहे हैं। जीएसटी काउंसिल को कौन से आर्टिकल के तहत बनाया गया, जल्दी से कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। जीएसटी काउंसिल को, ठीक है, अगर थोड़ा सा बफरिंग होता है कोई दिक्कत नहीं है, क्लास पूरी देखिएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जीएसटी काउंसिल को कौन से आर्टिकल के तहत बनाया गया, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना। आंसर है इस क्वेश्चन का आर्टिकल 279 ए। रेगुलर क्लास बेटा सात बजे होती है wifistudy पे डेली, वो आपकी सात बजे रेगुलर क्लास होती होती है। बस आप कल सुबह जरूर एफर्ट मारिए कि थोड़ा करंट अफेयर आपका कवर हो सके। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन देखिए, नायलॉन किसका उदाहरण है? Nylon is an example of which of the following, comment करिएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बेटा, आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, आपको मिल जाएगा सब कुछ, सारी प्लेलिस्ट सब कुछ अवेलेबल हो, वर्ल्ड अफेयर के करंट अफेयर्स मिल जाएंगे आपको। नायलॉन किसका एग्जाम्पल है बताइए, nylon is an example of which of the following, answer क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पॉलीअमाइड। अब ध्यान में रखो, वैसे आप नायलॉन अगर आप सुनते हैं तो आप पॉलीमर कहते हो ना कि भाई हाँ पॉलीमर है, ठीक है, तो बस पॉलीमर का भी टाइप हुआ पॉलीअमाइड पॉलीमर, ठीक है, याद रखिएगा, थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, ऐसे ही दो पेपर अभी हम कर लेंगे, उसमें आपको पूरा अंदाजा हो जाएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखेंगे, what is the height of Qutub Minar. अब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो दिमाग खुल जाता है, ठीक है। What is the height of Qutub Minar, Qutub Minar की हाइट क्या है जल्दी से बताइएगा। What is the height of Qutub Minar. ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, ये प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन है सारे, इसलिए मैं करा रहा हूँ। कल जो करंट अफेयर होंगे वो भी इसी लेवल पे होंगे कि आपके एग्जाम में आएंगे सुबह साढ़े छह बजे। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 72.5 मीटर। अच्छा कुछ बच्चे कह रहे हैं प्लेलिस्ट, तो बेटा अभी मैंने सेट वन सेट टू भी कराया है, वीडियो सेक्शन में इसके बाद देख लेना, session एंड होने के बाद आपको मिल जाएगा, ठीक है, पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा, सेट वन सेट टू भी कराया। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखिए न्यूक्लियर रिएक्टर में हैवी वाटर का क्या फंक्शन होता है, कमेंट करिएगा। जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है उसमें हैवी वाटर का क्या फंक्शन होता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, न्यूक्लियर रिएक्टर में हैवी वाटर का क्या फंक्शन होता है।
चलो तो आंसर क्या है, ये रिड्यूस कर, जो न्यूट्रॉन होता है ना न्यूक्लियर रिएक्टर में जो न्यूट्रॉन है उसकी स्पीड को रिड्यूस करता है। आई थिंक सभी को पता होगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ए इसका आंसर। वेरी इजी क्वेश्चन, मतलब मेरे हिसाब से सबसे सरल सवाल है, है ना। चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए in which language the maximum number of newspaper are published in India. Bharat में जो सबसे ज्यादा न्यूज़पेपर पब्लिश होती है वो किस लैंग्वेज में पब्लिश होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। भारत में जो सबसे ज्यादा जो न्यूज़पेपर पब्लिश होती है वो किस लैंग्वेज में पब्लिश होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सोल्व करो, आज पार्टिसिपेट कर लो, एफर्ट लगा लो, आपके 25 में से स्कोर आपको इसमें पता चल जाएगा, एक और पेपर कराऊंगा उसमें भी पता चल जाएगा, दोनों पेपर से आपका एनालिसिस हो जाएगा। आंसर क्या है बेटा, हिंदी। हिंदी भाषा में सबसे ज्यादा न्यूज़पेपर जो है हमारे भारत में जो है प्रकाशित की जाती है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। Which part of human body coordinate the action of different organ? हमारे शरीर का ऐसा कौन सा भाग है जो हमारे शरीर के बाकी अन्य भागों को कोऑर्डिनेट करता है? बड़ी कॉमन सी बात है, क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? ठीक है, कौन सा इसमें से बाकी शरीर के अन्य भागों को कोऑर्डिनेट करता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ऑब्वियसली यार ब्रेन, सीपीयू। ठीक है, ब्रेन ही है जो बाकी सब कुछ करवाता है। ठीक है, दिमाग ही सब कुछ करवाता है, सिंपल सी बात। दिमाग लगाओगे तो आप सुबह साढ़े छह बजे करंट अफेयर में पचास परसेंट करंट अफेयर कर लोगे कल कल में ही। ठीक है, क्योंकि मैं जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर ये चार इंपॉर्टेंट लेटेस्ट मंथ के करंट अफेयर करा रहा हूं। ठीक है, कल सुबह साढ़े छह बजे मैराथन में। Which of the following structure is similar to graphite? इसमें से किसका स्ट्रक्चर जो है ग्रेफाइट के सिमिलर है? कमेंट करिएगा किसका स्ट्रक्चर जो है ग्रेफाइट के सिमिलर है। लिंक इस टेलीग्राम चैनल पे आ जाएगा, Aman sir wifistudy सर्च कर लेना, सबसे ऊपर मिल रहा है। अच्छा जी, ग्रेफाइट से सिमिलर स्ट्रक्चर किसका है? बीएन का स्ट्रक्चर है। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन, नहीं पता किसी को, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। अच्छा बताइए कौन सा आइलैंड है जो ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है? मेरे ख्याल से बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की खोज भी इन्हीं के द्वारा की गई थी। कमेंट करिएगा कौन सा आइलैंड जो है ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो कौन सा आइलैंड है ऑस्ट्रेलिया का पार्ट जो है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है तस्मानिया। ठीक है, तस्मान नाम के व्यक्ति थे जिनके द्वारा जो है खोज भी की गई थी न्यूजीलैंड की, न्यूजीलैंड देश की। Which of the following is not a vector quantity? कौन सा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, कौन सा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा?
चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि भाई कौन सा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है तो आंसर है, ठीक है। देखो इसमें से टॉर्क, इलेक्ट्रिक फील्ड और कंडोर, ये तीनों के तीनों एक ही बचता है जो मतलब टर्म ही नहीं है, फालतू का ऑप्शन दे दिया है, ठीक है। बताइए, बड़ा आसान क्वेश्चन। हमारे देश में जो वोटिंग राइट है वो 21 वर्ष की जगह 18 वर्ष है। सवाल ये पूछा गया कि अब ये बदलाव कैसे कब किया गया, कौन से संशोधन में किया गया, कौन से अमेंडमेंट में किया गया, बताइए कौन से अमेंडमेंट में जो 21 वर्ष है उसको बदल के 18 वर्ष कर दिया गया। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन से अमेंडमेंट में इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए सिक्सटी फर्स्ट। अब इसका ना आप ऐसे भी हिसाब लगा सकते हैं कि भाई आठ का दो घटाया छः और एक आप इधर लगा दो, ठीक है, तो उससे भी याद रहेगा, कंफ्यूजन नहीं रहेगी, भूलोगे नहीं, है ना। बताइए वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे के हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कमेंट करिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बिल्कुल सटीक प्रैक्टिस हो जाएगी आज आपकी इसकी और सुबह करंट अफेयर की, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे का आंसर क्या है, हेडक्वार्टर अगर पूछा जाए तो जबलपुर इसका आंसर हो। क्या आंसर है? जबलपुर इसका आंसर है, महत्वपूर्ण सवाल है। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हाँ जी बताइए, रेफ्रिजरेटर में हम कौन सी गैस इसमें से यूज करते हैं या ट्रीट के ट्रीट करते हैं, जल्दी से बताइए। बड़ा आसान क्वेश्चन है, कॉमन बात है बिल्कुल ही, ठीक है, एप्लीके एप्लीकेशन क्वेश्चन है एक तरीके से। आंसर क्या है? Which gas is treated in the refrigerator? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Ammonia. Which of the following language is spoken by most people of the world? दुनिया में सबसे ज्यादा जो लैंग्वेज है वो कौन से लोगों के द्वारा बोली जाती है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करो। बड़ा आसान क्वेश्चन है कि भाई सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा कौन सी है पूरी दुनिया में। ये तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि भाई दुनिया में सबसे ज्यादा भाषा कौन सी बोली जाती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा? इंग्लिश तो कहीं दे भी नहीं रखा, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे इंग्लिश दे नहीं रखा, इंग्लिश है ही नहीं ना, तो आंसर है, अच्छा ये तो खैर गलत आंसर दे रखा है, ठीक है, ये इसका आंसर नहीं है, ठीक है, बंगाली नहीं हो सकता। Language spoken by most people in the world, ठीक है, चाइनीज भाषा जो है सबसे ज़्यादा बोली जाती है, ऑप्शन में नहीं दे रखा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चाइनीज भाषा जो है सबसे ज़्यादा बोली जाती है दुनिया में, ठीक है, ध्यान रखना। और इसका कारण क्या है कि चाइनीज भाषा जो है, ठीक है, याद रखिएगा चाइनीज भाषा क्योंकि आबादी ज़्यादा है उस वजह से ये पड़ता है। ऐसे इंडिया का हिंदी भी जो है बोला जाता है, ये, लेकिन इसका आंसर ये नहीं है, ठीक है।
है ना। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन। इस टेलीग्राम चैनल पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ये इसका आंसर ये गलत दे रखा है भाई, हमने खुद बता दिए जो सही आंसर है, मैड्रिन कह सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल सर्च कर लेना Aman Sir wifistudy और ज्वाइन कर लेना सो that PDF मिल सके, ठीक है। और इसको मैं करेक्ट करके दूंगा, ठीक है। बताइए who wrote the book Republic, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अरे दोस्त, अगर पीडीएफ में कभी गलती से गलत आंसर दे दिया तो गलत ही थोड़ी रट के बैठ जाओगे कि भाई पीडीएफ में लिखा है। भगवान ने थोड़ी बनाई पीडीएफ, इंसान ने बनाई, गलती से लिख दिया होगा, ठीक है। हम बता रहे हैं करेक्ट आंसर, गलत कैसे पढ़ सकते हो, ठीक है। रिपब्लिक जो है, who wrote the book Republic, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये जो किताब रिपब्लिक है ये किसके द्वारा लिखी गई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बड़ा आसान सरल सवाल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। रिपब्लिक ये जो किताब है किसके द्वारा लिखी गई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर प्लेटो। प्लेटो बहुत बड़े विद्वान माने जाते हैं, अरस्तु हो गया, प्लेटो हो गया, ये सब बड़े विद्वान माने जाते थे। एक और क्वेश्चन देखिए बेटा, दो पेपर कराऊंगा अभी मैं, अच्छे से करो, दो पेपर होंगे। Which of the following is a natural form of carbon, बताइए कौन सा नेचुरल फॉर्म ऑफ कार्बन। बड़ा आसान क्वेश्चन है शायद, ये तो आप सभी कर सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई नेचुरल फॉर्म ऑफ कार्बन कौन सा है, बताइए कौन सा नेचुरल फॉर्म ऑफ कार्बन है, जल्दी से बताइएगा। चलिए अगर पूछा जाए कि भाई नेचुरल फॉर्म ऑफ कार्बन कौन सा है तो इस क्वेश्चन का आंसर, ये आसान है क्वेश्चन, शायद सब बता देंगे, ठीक है। आंसर क्या है इस question? Diamond. Diamond is a natural form of carbon. हालांकि ये बिल्कुल यूनिक एलोट्रोप हुआ कार्बन का, ठीक है, ग्रेफाइट और सी सिक्सटी से अलग बिल्कुल ही। Which statement is false regarding haemophilia, बताइए हेमोफीलिया से संबंधित कौन सा इसमें से कथन जो है गलत लिखा हुआ। और ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, थोड़ा मुश्किल है इसलिए समय लीजिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। हेमोफीलिया से संबंधित कौन सा कथन जो है गलत लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। हेमोफीलिया से संबंधित कथन कौन सा गलत लिखा हुआ है, तो याद रखना it is an effective disease, ये गलत लिखा हुआ है। बाकी सेक्स लिंक है, बिल्कुल है, रिसेसिव डिसीज है, जल्दी से किसी को नहीं होती है, डोमिनेंट होती तो जल्दी से होती है, रिसेसिव डिसीज है, बिल्कुल सही। A single protein is affected in the blood clotting, बिल्कुल सही, लेकिन इफेक्टिव डिसीज है, इतना इफेक्टिव नहीं है, ठीक है। बताइए which is the largest port in India, बताइएगा भारत का सबसे बड़ा पोर्ट कौन सा है, कमेंट करिएगा।
चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर है, कौन सा भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है? अच्छा एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखो कल सुबह कौन इतनी मेहनत करके साढ़े छह बजे आने वाला है करंट अफेयर में। देखो क्योंकि अगर आप आ रहे हो ना, इतना ध्यान रखना, आपको इस टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ मिल जाएगी, लेकिन जो आप लाइव में सीख पाओगे ना, मैं एक क्वेश्चन पे तीन चीजें बता दूंगा, आपका 50% करंट अफेयर कल ही हो जाएगा जो आपको पेपर के लिए चाहिए। कहाँ पे? wifistudy पे ही क्लास होगी, पूरा मैराथन है बैक टू बैक सेशन का, ठीक है। आंसर मुंबई पोर्ट है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Which countries in the world is called as bread nuts? बताइएगा, ब्रेड सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है, मतलब प्रोडक्शन करते हैं यहाँ पे सबसे ज्यादा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ब्रेड नट्स जो है किसे कहा जाता है, जल्दी से बताइए कौन से देश को, कमेंट करिए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, यूक्रेन, यूरोप को, यूरोप को कहा जाता है। एग्जैक्टली यूरोप में बहुत प्रोडक्शन होता है इसी चीज का, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? एनर्जी इन अस, देखो या जैसे एक वॉल पे एक स्प्रिंग लगा हुआ है और मैंने उसे एक्सटेंड कर दिया, अब भाई जो एनर्जी है वो किस फॉर्म में आ जाए? अब ये गलत होने वाला क्वेश्चन है, समझ लो ये गलत होने वाला क्वेश्चन है। कैसे गलत होगा ये अब अभी आप देखिए, आपका आंसर अपने आप गलत होने वाला, ऑटोमेटिकली आप गलत करने वाले, वो मैं आपको दिखाता हूं कैसे गलत हो। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो अब इसका आंसर बच्चे ज्यादातर क्या लगाते हैं, काइनेटिक, कि भाई काइनेटिक है हमने खींच दिया काइनेटिक। अरे बिल्कुल काइनेटिक नहीं है, जहां पे था वहीं पे, काइनेटिक कहां से हो जाएगा? इलास्टिक पोजीशन जो है, ठीक है, ये इसका आंसर है, काइनेटिक वर्ड नहीं आएगा। हमने उसे स्ट्रेच किया है, उसे छोड़ा थोड़ी है, जब छोड़ेंगे तो काइनेटिक होगा ना, अभी तो कोई काइनेटिक नहीं है, कोई वेलोसिटी नहीं है उसमें, समझ रहे हो, ठीक है। यही गलती करते हैं बच्चे, काइनेटिक लगा के आ जाते हैं खुश एकदम कि बस आ गया सही है अपना, ठीक है। आप एक बारी मेरा टेलीग्राम चैनल पे वर्ल्ड अफेयर का वीडियो देखिएगा, कल सुबह आएगा छः बजे। अगर आपने वर्ल्ड अफेयर चैनल कभी ना सर्च किया हो यूट्यूब पे एक बार सर्च करें, करंट अफेयर पढ़ने का मजा आ जाएगा। एक बार ही देख लीजिएगा कल सुबह छः बजे वीडियो पहले, ठीक है। ट्रिटी ऑफ सुगौली अगर मैं बात करूं, ये किसके बीच में हुई थी, ये ट्रिटी किसके बीच में हुई थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। चलिए तो ट्रिटी ऑफ सुगौली किसके बीच में हुई थी, तो आंसर है इस क्वेश्चन का ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के बीच में। इसके बीच में ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के बीच में, ठीक है। ध्यान रखें, आसान नहीं है क्वेश्चन, मैं मानता हूं। अगर आपसे इधर थोड़ा लाहौर ट्रिटी बोलता तब तो आसान था कि हाँ भाई, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर बड़ा लंबा क्वेश्चन है लेकिन भाई फिर भी पढ़ेंगे।
Whose number comes after Hindi on the basis of maximum number of speaker in, देखो ये इतना लंबा क्वेश्चन है, बस सिंपल सा कह रहा है कि भारत में हिंदी के बाद कौन सी भाषा सबसे ज्यादा बोली जाती है, यही सवाल है। भारत में हिंदी के बाद सबसे ज्यादा कौन सी भाषा बोली जाती है, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे। चलिए बेटा मैं एडवांटेज लेने की बात कर रहा हूँ, रिप्लेसमेंट की बात कभी नहीं करता मैं, कि आप एक शॉर्ट तेरह पंद्रह तेरह चौदह मिनट का करंट अफेयर देखोगे तो आपको बेनिफिट होगा, ठीक है, है ना, तो आपको एडवांटेज लेना है, ठीक है, तो वो फायदेमंद रहता है, ठीक है। बंगलो इसका आंसर है, ठीक है, ये मतलब बंगलो लिखा हुआ है हिंदी में, वाह, ठीक है, बंगाली भाषा, गजब, ठीक है, बंगाली भाषा जो है हिंदी के बाद जो है बंगाली भाषा बोली जाती है, यही उस सवाल का जवाब था जो उसमें लिखा हुआ था, ठीक है, जो मैंने आपको मेड इन चाइना बताया था बाद में, ठीक है। तो बंगाली भाषा हिंदी के बाद ऑब्वियसली बहुत ज्यादा बोली जाती है बंगाली भाषा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखें, हाँ जी, Which schedule of the constitution was included by first amendment, जो पहला संशोधन हुआ था उसके तहत कौन सी भाषा जो है, कभी कभी होता है पीडीएफ में ऐसा, ठीक है, अद्भुत अविश्वसनीय घटनाएं घट जाती हैं, जैसी अभी घट गई, इसमें बंगलो लिख दिया बंगाली की जगह, है ना, इसलिए कहते हैं लाइव क्लासेस कभी पढ़ लिया करो। <laughs> आंसर क्या है, नाइन शेड्यूल इसका आंसर है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का nine schedule, obviously nine schedule जो है ऐड किया गया था by the first amendment, very important question, ठीक है। अभी तो एक ही पेपर चल रहा है, we have to do two papers. बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, कौन सी यूनियन टेरिटरी में जारवा ट्राइब्स जो है होती हैं, बताइए जारवा ट्राइब जो है किस यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइएगा। जारवा ट्राइब जो है किस यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा सारे सारे, बताइए आंसर क्या है। चलिए अगर मैं बात करूं जारवा ट्राइब की तो अंडमान निकोबार आइलैंड, तो यूनियन टेरिटरी वैसे भी आप जानते होंगे, ठीक है, अंडमान निकोबार में बहुत सारी ट्राइब्स हैं जिसमें से एक जारवा है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन, बिल्कुल सही, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। हिंड ब्रेन इसी बात पे बताओ, ठीक है, hind brain of man is made up of three part, one of which is what, है ना, आप सभी जानते हैं जो ब्रेन का पार्ट है उसमें दो पार्ट हैं, तीन पार्ट हैं, hind brain, mid brain, fore brain, उसमें से हिंड ब्रेन जो है इसमें से किसका बना हुआ है, कमेंट करेगा, हिंड ब्रेन किसका बना हुआ है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कमेंट करो, बताओ आंसर क्या।
चलिए तो हिंड ब्रेन किसका बना हुआ, ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलिए हिंड ब्रेन बना हुआ है बेटा सेरेब्रल। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, ये वर्ल्ड अफेयर का वीडियो है, एक बार देख लेना आप, ऐसा करना कल का देख लेना। कल क्या तारीख है यार, अठारह, अठारह सितंबर सुबह छह बजे आपको टेलीग्राम चैनल पे पंद्रह मिनट का वीडियो मिलेगा, ठीक है, वर्ल्ड अफेयर का। चलिए पेपर सेकंड स्टार्ट करते हैं, सबसे नेक्स्ट लेवल, मतलब ये फाइनल है, इस पेपर को सोल्व कर दो। अगर इसमें आप अगर अच्छा स्कोर करते हो, समझ लो आप सबसे मुश्किल पेपर को कर सकते हो आराम से, तो आसान तो हो ही जाएंगे। पहला क्वेश्चन, अब देखो ये कह रहा है कि भाई second largest spoken language in the world, answer क्या है, दुनिया में दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा, ठीक है, आंसर है इंग्लिश। इसी में लिखा हुआ है, जो उस वो पे, पहले पेपर में क्वेश्चन आया था ना कि भाई फर्स्ट नंबर पे कौन सा, वो चाइनीज है और दूसरे नंबर पे इंग्लिश है, तो ध्यान रखना पहले नंबर पे चाइनीज है, दूसरे नंबर पे इंग्लिश है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। इवन हिंदी भी हमारा जो है चौथे नंबर पे आता है। एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करेंगे, अब आ गया वो क्वेश्चन, अब आ गया, सही है कि भाई language spoken by largest number of people in the world, वही है चाइनीज भाषा मैंडरिन, जो मैं आपको पहले शुरुआत में करा रहा था, ठीक है। तो सो that अच्छा हुआ ये क्वेश्चन आ गया, क्लियरिटी रहेगी, ठीक है कि largest number of people in the world जो बोलते हैं भाषा वो है चाइनीज, जिसको हम मैंडरिन भी कहते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए देखिए, हाँ जी, इसमें से कौन सा शिपयार्ड है जो कि इंडियन नेवी के लिए वॉरशिप बनाता है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, करंट अफेयर में भी बहुत सारे वॉरशिप के क्वेश्चन आते हैं। बताइए कौन सा शिपयार्ड है जो इंडियन नेवी के लिए वॉरशिप बनाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। थोड़ा सा बफरिंग होगा, कोई दिक्कत नहीं है, पूरी क्लास देखिएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, ठीक है, मेजगोन, ठीक है, बस आप इतना याद रखो, ठीक है, मेजगोन शिपयार्ड है, ठीक है। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिएगा, मुझे लग रहा है <coughs> पीडीएफ में थोड़ी सा एरर ज्यादा हो गया आज। At what age is the first triple antigen vaccine given to the children? बताइए कौन सी एज में, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बच्चों को पहले जो वैक्सीन दी जाती है, बताइए कौन सी एज में ट्रिपल वैक्सीन एंटीजन वैक्सीन जो है दी जाती है बच्चों को। बड़ा अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन अच्छे हैं, एक आधा वर्ड मिस्टेक छोड़ो, क्वेश्चन बड़े अच्छे हैं, ठीक है, बताइएगा।
बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, कौन सी एज में पहला ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन बच्चों को दिया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तीन मंथ में, ठीक है, इन थ्री मंथ्स हम जो है ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन दे देते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, मैं रेगुलर सात बजे पढ़ाता हूँ, अगर आप मुझसे यूट्यूब पे wifistudy पे रेगुलर पढ़ना चाहते हो seven P M is the fix session, जो कि आपका आठ हज़ार क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है। इसमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, जल्दी से बताएगा, इसमें से कौन सा सही मैच नहीं कर रखा है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो करेक्ट मैच कौन सा नहीं है बताइए। Pyrometer, ammeter, electric current, ammeter ठीक है, ये भी सही है, बसता क्या टैकोमीटर प्रेशर गलत दे रखा है, बाकी सही है, ये भी सही है, एनोमीटर विंड से, एमीटर करंट से, पायरोमीटर हाई टेम्परेचर को मेजर करता है, बस एक ही गलत है, है ना। आसान क्वेश्चन था, कुछ नहीं था। हाँ जी बताइए, रोटरडम जो पोर्ट है ये एक बंदरगाह है, ये कौन से देश में है बताइए, ये बंदरगाह कौन से देश में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है चलिए तो आंसर क्या है बेटा, सुबह देख लेना, सुबह करंट अफेयर होंगे, टेलीग्राम चैनल पे लिंक आ जाएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, रोटरडम पोर्ट का नाम है और ये करंट अफेयर में भी आ रखा है, नीदरलैंड इसका आंसर है। ठीक है चलिए बिल्कुल एक और क्वेश्चन देखिएगा, श्रेया बिल्कुल सही बताया आपने, which animal is called as the ship of the desert. इससे आसान क्वेश्चन नहीं आ सकता, हालांकि क्वेश्चन आता है, ठीक है, आसान क्वेश्चन भी आएगा यार, पच्चीस पे पच्चीस क्वेश्चन हो रहे हैं तो कुछ तो आसान देंगे, सबको लगना चाहिए कि जनहित में पेपर हो रहा है, मतलब पेपर सभी के लिए हो रहा है, समझ रहे हो, तो उस हिसाब से पेपर होता है हमेशा, तो आपको इसमें कैमल जरूर मिलेगा ऑप्शन में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी जी का जन्म कौन से वर्ष में हुआ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएंगे। महात्मा गांधी जी का जन्म कौन से वर्ष में हुआ बताएं आंसर क्या बेटा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें आपको मिल जाएगा पीडीएफ लिंक। चलो अगर मैं बात करूं महात्मा गांधी जी का जन्म, समय तसल्ली से लीजिए अपना और आंसर बताइए अच्छे से, क्या होगा आंसर। चलो अगर मैं इसकी बात करूं तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 1869, ठीक है, 1869।
नाइन। चलिए आसान क्वेश्चन था, सब जानते हैं, बचपन में सबसे पहला पैराग्राफ था मोहनदास करमचंद गांधी जी पे, ठीक है, उसमें ठीक है आपने पूरी डिटेल दी होगी कभी अगर आपको बचपन में पैराग्राफ लिखने के लिए कहा गया। Which of the following is the most spoken language in Lakshadweep? ये अपने यूनियन टेरिटरी लक्षद्वीप में कौन सी लैंग्वेज सबसे ज्यादा बोली जाती है, ये बताइए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। लक्षद्वीप में कौन सी भाषा सबसे ज्यादा बोली जाती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि भाई लक्षद्वीप में कौन सी भाषा, तो आंसर मलयालम। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लक्षद्वीप में 90% आबादी जो है, ठीक है, मलयालम भाषा बोलती है, ठीक है, सबसे ज़्यादा मतलब, और क्योंकि मुस्लिम जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा उस वजह से भी, ठीक है। ये नहीं करना क्वेश्चन, बताइए इस क्वेश्चन का answer. Main component of LPG, आसान क्वेश्चन है, एलपीजी का मेन कंपोनेंट क्या है? चलिए तो आंसर क्या बेटा? बेटा पूरी स्क्रीन से तो नहीं हट पाऊंगा ना, बताओ एलपीजी का मेन कंपोनेंट क्या है, जल्दी से बताइए। चलो अगर मैं बात करूं कि भाई एलपीजी का मेन कंपोनेंट क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन, भीमबेटका, इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस दे रखा है। अब सवाल ये पूछा रहा है भीमबेटका जो केव है ये कौन सी स्टेट में है, बताइएगा ये कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? भीमबेटका किस स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का मध्य प्रदेश, ठीक है, ध्यान रखिए मध्य प्रदेश इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बीजीआर 34 ये किस डिसीज से संबंधित है, बताइए, पता है किसी को बीजीआर 34 किस डिसीज से संबंधित है? ऐसे ही पेपर में क्वेश्चन आते हैं, इसी लेवल पे क्वेश्चन आते हैं जो डिफिकल्ट कह सकते हैं ना कि हाँ भाई ये पेपर डिफिकल्ट है, तो इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे। बीजीआर 34 जो है किस डिसीज से संबंधित है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ठीक है, बताइए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। आंसर है इस क्वेश्चन का दोस्तों डायबिटीज, डायबिटीज से संबंधित। इसमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अच्छा, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इसमें इंटरनल कंबस्शन इंजन के नाम पे कार्बोरेटर लिखा हुआ गलत है। बाकी अच्छा इसमें देखते हैं नोट करेक्टली मैच, कार्डियोग्राफ। चलिए ना थोड़ा सा ना क्वेश्चन गलत दे रखा है इसमें, स्किप मारेंगे इसे अभी। ओपियम वॉर, ये क्वेश्चन स्किप करेंगे अभी, बाद में करते हैं इस क्वेश्चन को, कल परसों की कोई भी क्लास जो नेक्स्ट आएगी करंट अफेयर के अलावा। ओपियम वॉर जो है कौन से दो देशों के बीच में हुई, जल्दी से बताइएगा। ओपियम वॉर भारत के इतिहास से भी संबंधित रही, बताइए ओपियम वॉर कौन से दो देशों के बीच में हुई थी, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
चलिए तो आंसर क्या है बेटा, ओपियम वॉर कौन से दो देशों के बीच, ब्रिटेन और चाइना के बीच में। एक और क्वेश्चन देखिए, इस टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ आएगी, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट जो होता है उसका क्या काम होता है बताइए। रेफ्रिजरेटर बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस लेवल पे क्वेश्चन आपको मिलते हैं कि भाई रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का क्या काम है, बताइए। What is the function of thermostat in refrigerator, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या है दोस्तों, इट देखो रेफ्रिजरेटर में जैसे मान लो हमने किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में फ्रिज को रखा हुआ है तो वो एक सेम टेम्परेचर को बनाए रखता है थर्मोस्टेट, ठीक है। ये ऐसे एप्लीकेशन के क्वेश्चन बहुत मिलते हैं आपको कि भाई इसका काम क्या है, ठीक है। बताइए what is the width of metre gauge of railway track, बड़ा आसान क्वेश्चन है। रेलवे ट्रैक का जो मीटर गोज होता है उसका विड्थ क्या होता है, जल्दी से, बड़ा बेसिक क्वेश्चन, और ये करा भी रखा आपको सात बजे। चलिए तो आंसर क्या है, एक मीटर। एक और क्वेश्चन देखिए, ये नहीं करना क्वेश्चन, अच्छा एक बार देखने दीजिएगा क्योंकि ये ना अपडेट हो चुका है, ये पीवाईक्यू में आया था तो इस क्वेश्चन को अभी हम नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये अपडेट और भी हो चुका है। थ्रेटेंड ऑर्गेनिज्म में बहुत आ रहे, बहुत सारे आ चुके हैं। बताइए रिलेटिव ह्यूमिडिटी को हम कैसे मेजर करते हैं, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। रिलेटिव ह्यूमिडिटी को हम कैसे मेजर करते हैं, मैं पीवाईक्यू ही करा रहा हूँ ना, तो उसमें कुछ ऐसे हैं कि जो बहुत पुराना डाटा है उसको हम अभी अपडेट, उसको हम अभी नहीं मान सकते, अभी के समय वो अपडेट हो चुकी है चीज़ें, ठीक है। बताइए रिलेटिव ह्यूमिडिटी को हम किस में मेजर करते हैं, जल्दी से बताइए। चलिए तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी पूरा पेपर कर लेते हैं एक बारी ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर, कौन से ऐसे राजा थे जिन्होंने अपने ही पिताजी को जो है मृत्यु, ठीक है दीदी जल्दी से बताइए, मृत्यु का कारण बने थे अपने ही पिताजी का, कौन से ऐसे राजा रहे थे? बड़ा आसान है, बिंबिसारा को किसने मारा था? तो अजात शत्रु इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, देखिए डॉक्टर स्वब, ये कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन लग रहा है लेकिन है नहीं है भैया, पांच सितंबर तो सभी में दे रखा है, ठीक है। बताइएगा टीचर्स डे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्म कौन से वर्ष में हुआ? ऐसे क्वेश्चन मुश्किल होते हैं, पांच सितंबर देख के बच्चों को लग रहा हो बड़ा आसान क्वेश्चन, भाई ईयर तो देखो उस हिसाब से बताओ। अब टीचर्स डे गया अभी तो आपको पता होना चाहिए ना, ये करंट अफेयर में आया होगा। बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। वर्ल्ड अफेयर में मैंने ऐसी चीजें कवर कराई हैं हमेशा।
चल तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 5 सितंबर 1888 इसका आंसर है, ठीक है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए From which year did the Saka era begin? Saka संवत की अगर मैं बात करूं तो साका ईरा कौन से वर्ष में स्टार्ट हुआ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चल तो आंसर है 78 एडी। बहुत बार हुआ है ये question. Which country is the largest continent of the world? आसान क्वेश्चन, एशिया। आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसमें से कौन सा आयरन का ओर है, जल्दी से बताइएगा। निम्नलिखित में से कौन सा? बेटा जो करंट अफेयर की क्लास है वो सुबह आ जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, Aman Sir wifistudy पे साढ़े छह बजे मैराथन है और छह बजे मैं वर्ल्ड अफेयर का वीडियो डाल देता हूं, ठीक है, जो कि पंद्रह मिनट में पूरे दिन का करंट अफेयर होता है। सबसे पहले सुबह छह बजे ये टेलीग्राम चैनल पे भी आ जाएगा, ठीक है। और मैराथन साढ़े छह बजे wifistudy पे स्टार्ट करा दूंगा कल, जून जुलाई अगस्त सितंबर। जो सुबह उठ गया वो सब कुछ पा जाएगा। पचास परसेंट करंट अफेयर तो कल ही हो जाएंगे, जो बहुत होते हैं अगर एक ही बार में हो जाए। मैग्नेटाइट इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, SI unit of specific resistance, answer क्या है इस क्वेश्चन का? स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या है, जल्दी से बताएंगे। चलिए तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या है? ओम पर मीटर। एक और क्वेश्चन देखिए, ओम मत लगाना बस, ठीक है। चलिए हमने कर लिए हैं क्वेश्चन। अभी आप वर्ल्ड अफेयर की वीडियो कल देखिएगा। देखो अब आप सारे ना मुझसे डेली पढ़ना चाहते हो तो सात बजे तो जुड़ो, लेकिन आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो Aman sir wifistudy. Search करते ही आपको ये टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, सबसे ऊपर सभी कनेक्टेड है इसमें, सर्च कर लो। ये हमारा session हो गया कंप्लीट, सभी ने अच्छा परफॉर्म किया है। सुबह साढ़े छः बजे आपकी मैराथन होगी wifistudy, भूलना मत। कितने बजे? सुबह साढ़े छः बजे wifistudy पर यूट्यूब पर मैराथन है। Telegram channel Aman sir wifistudy पे लिंक आ जाए, सारे तैयार रहना इसके लिए। करंट अफेयर पढ़ेंगे जून जुलाई अगस्त सितंबर बैक टू बैक क्लासेस में, तो सर्च कर लो सारे के सारे। session को यहीं पे समाप्त करेंगे। Thanks a lot, ठीक है, है ना। We have done both papers ना, पूरे कर लिया हमने। तो आप मुझसे रेगुलर पढ़ना चाहो तो सात बजे wifistudy पे पढ़ सकते हो, मैं रेगुलर सात बजे पढ़ाता हूँ आपको, है ना। आप मुझसे प्लस कोर्सेज में भी पढ़ सकते हो। कंप्लीट थ्योरी, कंप्लीट थ्योरी पढ़नी है तो आपको फाउंडेशन बैचेस ज्वाइन करने पड़ेंगे, जो कि अभी लेटेस्ट में ही आए हैं, तो इनका फ़ायदा बहुत है, ठीक है। आप ssc गोल सिलेक्ट करें, गेट सब्सक्रिप्शन के गेट सब्सक्रिप्शन क्लिक करेंगे तो रेफर कोड लाइव अमन लगाना है और उसके बाद मंथ सिलेक्ट करना है। इस पूरे थ्योरी में आपको सब कुछ अवेलेबल होगा, सारे subjects, reasoning, math, English, GK, science, सब कुछ आपको मिलने वाला है। सारे टीचर्स पढ़ा रहे होंगे, बेस्ट कोर्स होगा आपका, अभी लेटेस्ट में ज्वाइन करोगे तो आपको बेनिफिट्स बहुत हैं refer code live Aman use करके, ठीक है। तो अब मिलते हैं आपसे साढ़े छह बजे सुबह, और वर्ल्ड अफेयर की वीडियो देख लीजिएगा। Telegram channel Aman sir wifistudy पे आपको लिंक मिल जाएगा। Thanks a lot for watching, मिलते हैं आपसे कल सुबह। session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और डेली बेसिस पे मुझसे जरूर पढ़िए।